तो देखिए मैंने यहाँ पर कुर्ती का फ्रंट पार्ट लिया है और डिज़ाइन के लिए ये मैंने पाव मीटर प्रिंटेड फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले हम पैच की कटिंग करेंगे। तो मैंने इस तरह से फैब्रिक लिया है। ये देखिए इसकी चौड़ाई है विड्थ नाइन इंच और इसकी लंबाई है फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच। अभी हम इसे सेंटर से फोल्ड कर देंगे और इस पर हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच, ढाई इंच और नेक डीप में ले रही हूँ सिक्स इंच। यहाँ पर भी हम ढाई इंच लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे इस तरह से और राउंड शेप दे देंगे। अभी यहाँ पर डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे और राउंड शेप देंगे इस तरह से। तो देखिए अभी हम इसकी यहाँ से और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। इस तरह से हमें पैच की कटिंग कर लेनी है। अभी हम यहाँ पर डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे, वन पॉइंट फाइव इंच पे, और यहाँ से हम इसे कट लगा देंगे इस तरह से। हमें इसे कट कर लेना है। अभी हम कुर्ती का फ्रंट पार्ट लेंगे और इसे हम उल्टी साइड में रखेंगे। ये देखिए ये कुर्ती की रॉन्ग साइड है। अभी इसके ऊपर हम पैच को उल्टा रख देंगे। अच्छे से सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए रखना है। और यहाँ पर देखिए हम नेक की चौड़ाई का मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये हमारा बराबर ढाई इंच है दोनों साइड में। अभी हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे जिससे कि ये हिले ना। और अब हम इसकी नेक के शेप में सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमें सिलाई लगा देनी है किनारे से। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। और अभी हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे।
ये जो प्लेन कपड़ा है, हमें इसे ही कट करना है। और यहाँ पर भी कट लगा लेंगे। ध्यान देना है कि हमारी सिलाई ना कटे। तो देखिए इस तरह से हमने कट लगा दिया है। अब यहाँ पर हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे और पैच को हम सीधी साइड में टर्न करेंगे। और इसको टर्न करने के बाद हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे प्रेस कर लिया है। अभी जो हमारा ये स्लिट है, यहाँ पर हम पट्टी अटैच करेंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है। स्ट्रिप को ऊपर से फोल्ड करेंगे और इसके नीचे रखेंगे। और ये जो हमारा लेफ़्ट वाला साइड है, इसके नीचे हम रखेंगे। ये देखिए, और यहाँ पर हम इसे अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे अटैच कर लिया है। अभी दूसरे साइड को भी हम स्ट्रिप के ऊपर रखेंगे। और यहाँ पर हमने कुछ पोटली बटन्स बना लिए हैं तो पोटली बटन्स को हम इसके अंदर रखेंगे। और इस तरह से इसे अटैच करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। और अभी हम यहाँ पर इसे हल्का सा फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा के पैच को फिक्स कर लिया है। इस तरह से हमारा फ्रंट का पार्ट रेडी है। अभी हम स्लीव में पैटर्न बनाएँगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर स्लीव की कटिंग कर ली है। स्लीव की जो लेंथ है ये हमने ट्वेल्व इंच रखी है। और इसमें से एक साइड की स्लीव को साइड में रखेंगे। एक साइड की स्लीव पे मैं आपको पैटर्न बना के दिखाऊँगी। तो इसके लिए ये हमने दो स्ट्रिप्स ली है और इन स्ट्रिप्स की लेंथ हमने ली है सिक्स इंच और इसकी जो चौड़ाई है ये हमने स्लीव बॉटम से थोड़ी ज़्यादा ली है। अभी देखिए इसके बीच में हमें प्रिंटेड फैब्रिक का पीस लगाना है। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक का पीस लिया है। इसे हम इसके बीच में रखेंगे और इसकी लेंथ ली है सिक्स इंच और इसकी विड्थ ली है फाइव इंच। अभी हम इस स्ट्रिप को दोनों पार्ट्स में अटैच कर लेंगे। तो इसके लिए हम इसे इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरी साइड की स्ट्रिप को भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके सेंटर पे मार्क कर लेंगे और इस तरह से हम यहाँ पर प्लेट्स बना लेंगे।
और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसे यहाँ पर अटैच करेंगे तो दोनों के सेंटर को हमें मिला के रखना है इसके ऊपर। तो इसके ऊपर उल्टा रखेंगे, सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और किनारे से सिलाई लगा देनी है। इस तरह से हमने दोनों पार्ट्स को अटैच कर लिया है। अभी इसके बॉटम में हमें डबल फोल्ड कर देना है और इसी मेथड से हम दूसरा स्लीव भी बना लेंगे। Thank you for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.